अन्हीं मुश्ट आऊटं टोपिक के बारे में जय्मित निकाय। यानि कि हीमोग्लोविन हमारे रखत में एक लाल बढ़नक के रूप में उपस्थित रहता है अच्छा हीमोगलोविन जो है वो ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके ऑक्सी हीमोगलोविन और आपका जल्ब बनाता है तो यह आपको पेपर में लिखना है आप लिखेंगे हीमोगलोविन का एक भाग रखत में लाग बढ़नक के रूपनों पस्तेत होता है हीमोगलोविन जल के साथ करिया करके आपका ऑक्सी हीमोगलोविन और जल बनाता है साथ में एक बात और होती है हीमोगलोविन जो है वो हमारे पूरे जीव जन्तुओं के अंदर आपके ऑक्सीजन पहुंचाने का भी काम करता है अगर हीमोगलोविन ना हो तो हमारे लिए ऑक्सिजन ले पाना मुस्किल होगा और इस कंडिशन में इंसानों की प्रत्यूभी हो सकती है तो सिंपल वासा में कहें तो हीमोगलोविन जो है वो हमारे रख्त में एक भाग के रूप में बस्तित रहता है साथ में ये हमारे सरील में आपके ऑक्सीजन को प्रभायत करने का विकार करता है इसके बाद बाद करते हैं क्लोरोफिल की तो जैसा कि हम जानते हैं कि पेड़ पौदे जो हैं वो हरे हरे दिखाई देते हैं पत्तियां और तो किसके कारण दिखाई देते हैं we actual moин कर पंद हैं जिसा कि हैं चैके जो भी आपके पर हरेपेड़ पौदे होते हैं वह सब अपकी सूरें के प्रकास, जल और आपकी कार्बंडय औक्साइड को लेकल portion करते अपनी उठ्गल प्राप्त करते हैं अपना ओंजनमाप्त करते हैं कि defok village जो है वो पत्तियों में होती है पत्तियों में जो अपर क्लोरोफिल होता है उसके करण संभव हो पाती है तो अगर क्लोरोफिल नहीं होगा तो यह संभव नहीं हो गाई है तो यह हरे प्रणका बढ़नक है जो क्लोरोफिल है वो एक हरे रंका बढ़नक है जो प्रणका बढ़ हरे वर्णक के रूप मौपस्थेत होता है और यह बेड़ पौध हमें होने वरी प्रकास अंसलेशनी के लिए में सहायता करता है जिसके जिससे बेड़ पौध है अपनी उर्जाप्राइब तो आप इस लाइन को छोड़ भी सकते हैं कोई खास बड़ी बाद नहीं है इसके बाद में आता है बिटामिन बीटवर्ड तो बिटामिन बीटवर्ड जो है यह एनेमिया रोग में काम आता है एनेमिया रोग के अलाज में काम आता है तो यह हैं हमारे उपसेस अन्योजफ योगर्ड जो जीवे लोगों में पाई जाते हैं और उनके लिए काफी महत र जब लिचे हैं थाल